तो दोस्तों, आखिरकार चीन ने भी कर दी है कार्रवाई अमेरिका पर। अब तक पिछले एक महीने से अमेरिका लगातार बड़े बड़े फैसले ले रहा था चीन के खिलाफ, लेकिन अब चीन ने भी अमेरिका पर स्ट्राइक बैक कर दी है। और इस खबर को जानने के बाद आप एक पैटर्न नोटिस करोगे। पैटर्न ये है कि ये देश अब इनकी लड़ाई इस स्तर पर पहुँच चुकी है कि ये अपनी सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पर ये घमंड करते थे, जी हाँ, जिस चीज़ पर इन दोनों ही देश का, चाहे वो अमेरिका हो चाहे वो चीन हो, पैसा, इन इन्हें अपने पैसे पर बहुत घमंड था और दोनों ही देश एक दूसरे के पैसों पर ही वार कर रहे हैं। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये दोनों देश एक दूसरे के लिए भस्मासुर बन चुके हैं आज की तारीख में, और एक दूसरे का पैसा खत्म करके एक दूसरे को ही अल्टीमेट खत्म ना कर दें, क्योंकि इनकी लड़ाई बहुत अलग लेवल पर चली गई है। और इस खबर को आप जब मैं आपको बताऊंगा, इसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे भारत इसका सबसे बड़ा बेनिफिट बन सकता है, ना सिर्फ शॉर्ट टर्म में बल्कि लॉन्ग टर्म की अगर मैं बात करूँ तो। चलो दोस्तों, वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मेरे को आप चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ऐसी ही बहुत सारी डिफेंस फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस रिलेटेड वीडियो आजकल बहुत ज़्यादा मैं डाल रहा हूँ चैनल पर और इंटरेस्टिंग वीडियो आ रही है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो खबर यह है दोस्तों कि आपने पहले देखा होगा कि पहले मैं आपको थोड़ा सा बेस बता दूं कि तीन दिन पहले अमेरिका ने हांगकांग का स्पेशल स्टेटस ख़त्म कर दिया और वहाँ से हांगकांग से व्यापार करके चीन को सालाना करीबन 441 अरब डॉलर का एकदम आप कह सकते हैं कैश कह सकते हैं, जो विदेशी मुद्रा भंडार आता था वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और चीन इससे बिलबिला गया, क्योंकि अब तक जितने भी फैसले अमेरिका ने लिए उनसे चीन को इतना कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला था, लेकिन इससे बहुत बड़ा इनकम ऑफ सोर्स, ये तो आप ये मान के चलिए कि एकदम कैश था। चीन हांगकांग जाता था, अपना कैश लेकर वापस आ जाता था, और 441 अरब डॉलर मतलब कि भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो 490 अरब डॉलर है, ये अपने इतिहास के सर्वोच्च स्तर पर है। तो यहाँ पर चीन ने भी अब अमेरिका के पैसे की, पैसे को चोट पहुंचाने की कोशिश शुरू कर दी है, अमेरिका के व्यापार को एक तरीके से चोट पहुंचाने की पूरी कोशिश यहाँ पर की है। तो किया क्या है, अमेरिका चीन ने फैसला लिया है, अभी कुछ चार पाँच घंटे पहले ये खबर आई निकलकर कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स पर जो चीन ने अमेरिकी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट थे जैसे कि सोयाबीन वगैरह थे, जो अरबों डॉलर का व्यापार होता था, इसके अलावा पोर्क था, इन सब पर प्रतिबंध लगा दिया है। ये अब चीन को एक्सपोर्ट नहीं कर पाएगा अमेरिका। और आपको बता दूं कि इससे अमेरिका सालाना 20 से 25 अरब डॉलर तक भी कमा लेता था। यही मेन इनकम, मतलब कि अमेरिका और क्या एक्सपोर्ट करेगा इन्हें, मेनली जो एक्सपोर्ट करता है वो तो है यही एग्रीकल्चर प्रोडक्ट ही है जो एक्सपोर्ट करता है अमेरिका चीन को, और इन पर ही एक तरीके से प्रतिबंध लगा देना अमेरिका को बहुत हिट करेगा, वो भी ऐसे समय में जब वहाँ पर इकोनॉमिक रिसेशन आया हुआ है। चीन ने तो अपनी इकोनॉमी खोल ली, लेकिन अमेरिका में तो इकोनॉमी अभी भी बंद है और, और कोई चीज़ एक्सपोर्ट हो नहीं रही, तो सिवाय एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के इन पर भी बैन लगा देना चीन ने बहुत बड़ी स्ट्राइक बैक की है अमेरिका पर। आपको बता दूं कि इससे डोनाल्ड ट्रंप को डायरेक्टली बहुत बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि जो एग्रीकल्चर जो वहाँ पर फार्मर है, जो मतलब कि वो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को, क्योंकि उन्होंने जब ट्रेड वॉर लड़ी थी चीन के साथ अब से एक साल पहले तो उन्होंने बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन दिलवाई थी इन फार्मर्स को एक्सपोर्ट करने के लिए इनके सोयाबीन और पोर्क को चीन में। और अब इन पर प्रतिबंध लग जाएगा तो चीन, डोनाल्ड ट्रंप को तो डायरेक्टली इससे बहुत बड़ा नुकसान होगा। अब इससे भारत को फ़ायदा क्या होगा? देखिए, फ़ायदा ये होगा भारत को लॉन्ग टर्म में कि दो, अब तक भारत इन दोनों देशों की कंपनियों से कंपीट नहीं कर पाते थे भारतीय कंपनियाँ, क्योंकि भारतीय कंपनी बहुत छोटी होती है, इनकी कंपनियाँ तो billion billion, trillion trillion dollar की होती हैं। लेकिन जैसे ही दोनों देश एक दूसरी कंपनियों को कमज़ोर करते जा रहे हैं, एक्सपोर्ट्स को कमज़ोर करते जा रहे हैं, तो इनके बीच अब यहाँ पर गैप पैदा होगा और भारतीय कंपनियों को यहाँ पर कंपटीशन का मौका मिलेगा। और दोनों देश जिस तरीके से एक दूसरे को चोट पहुँचा रहे हैं, इनका आपस में बाजार भी बहुत खत्म होगा और भारत को शॉर्ट टर्म में भी और लॉन्ग टर्म में भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, खास करके भारत की प्राइवेट कंपनियों को मौका मिलेगा कंपटीशन बढ़ाने का। तो इस पर आपका क्या व्यू है, कमेंट कर जरूर बताएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले। और क्या आपको भी लगता है कि चीन और अमेरिका भस्मासुर बन चुके हैं एक दूसरे के लिए? कमेंट कर जरूर बताएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले। Thank you much for watching video दोस्तों। Keep subscribe, keep share, keep support.